नमस्कार दोस्तों, मैं हूं समीर, स्वागत करता हूं आप सभी को samir for you channel में। दोस्तों, जैसे कि हम सभी को मालूम है कि ORS ka ghol diarrhoea को दूर करने के लिए पिया जाता है, लेकिन दोस्तों ओआरएस घोल का और भी फ़ायदा होता है जो मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। साथ ही ये भी बताऊंगा कि ओआरएस की घोल कैसे बनाया जाता है और इस घोल को बनाते समय क्या-क्या सावधानियां बरतने पड़ता है। दोस्तों, Diahrea के कारण शरीर में जो पानी की कमी होता है उस कमी को ORS ka ghol पूरा कर सकता है। ओआरएस केवल बच्चों के लिए ही नहीं बल्कि बड़े और बुजुर्ग लोगों में भी पानी की कमी की समस्या को दूर करता है। तो दोस्तों, आइए अभी बात करते हैं कि ओआरएस ka ghol बनाते समय किन-किन बातों का ध्यान देना पड़ता है। दोस्तों, ओआरएस पाउडर में गंदा पानी ना मिलाए। ओआरएस ka ghol बनाने के लिए पहले पानी को उबालकर फिर उस पानी को ठंडा करके ही ओआरएस ka ghol बनाए। ओआरएस को सिर्फ पानी में मिलाए। इसके लिए दूध, सूप, जूस या फिर किसी भी सॉफ्ट ड्रिंक का इस्तेमाल ना करें। ओआरएस में अलग से चीनी ना मिलाए। अगर ORS ka ghol पीने के बाद उल्टी या फिर चक्कर आदि आने की समस्या होता है तो तुरंत डॉक्टर को दिखाए। ओआरएस की घोल को 24 घंटा बाद ना पिए। तो दोस्तों, चलिए अभी बात करते हैं कि घर पर ORS ka ghol कैसे बनाते हैं। सबसे पहले 1 लीटर साफ पानी को गर्म करके ठंडा होने के बाद उसमें 6 चम्मच चीनी, आधा चम्मच नमक और आधा नींबू का रस मिलाकर ORS ka ghol बनाया जाता है। दोस्तों, अंत में ORS ka ghol पीने के फायदे के बारे में भी जान लेते हैं। ORS ka ghol पीने से Dehydration यानी कि पानी की कमी दूर होता है, Diahrea दूर होता है। ORS ka ghol पीने से थकान और कमजोरी भी दूर होता है, एक्सरसाइज के लिए ऊर्जा भी मिलता है। तो दोस्तों, कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताएं। तो मिलता हूँ अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।